आज के वीडियो में जानेंगे ot fumigation के बारे में। ot fumigation क्यों करना पड़ता है और किस प्रकार से ot को फ्यूमिगेट करेंगे। जब भी ot के अंदर ऑपरेशन कंटिन्यू जो होते रहते हैं तो ot कंटामिनेटेड हो जाती है, तो उसको डिकंटामिनेटेड करने के लिए हमें ot को फ्यूमिगेट करने की ज़रूरत पड़ती है, जिससे कि जो भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है ot के अंदर उनको किल करने के लिए हमें ot को फ्यूमिगेट करने की ज़रूरत पड़ती है। पेशेंट जिनका ऑपरेशन होता है तो उनकी जो सर्जिकल साइट इन्फेक्शन होने का जो कारण रहता है, तो सबसे सेकेंड नंबर का कारण होता है वो है hospital एक्वायर्ड इन्फेक्शन। तो अगर ot हमारी कंटामिनेटेड रहेगी तो सर्जिकल साइट में इन्फेक्शन होने का सबसे जो सेकंड नंबर का चांस रहता है वो यही रहता है। इसलिए हमें ot को समय समय पर हर वीकली फॉर्मलिन से या पोटेशियम परमैंगनेट से फ्यूमिगेट करना चाहिए। जो सर्जिकल साइट पे इन्फेक्शन होता है वो दो प्रकार का रहता है, एंडोजीनियस और एक्सोजीनियस। जो एक्सोजीनियस इन्फेक्शन रहेगा वो जो सर्जिकल पर्सन है जैसे डॉक्टर, पैरामेडिकल स्टाफ, नर्सेज, या फिर जैसे ऑपरेशन रूम का जो इन्वायरमेंट है जैसे कि एयर और जो टूल्स है जिनको हम ऑपरेशन में यूज कर रहे हैं, इंस्ट्रूमेंट, मटेरियल, उनसे मरीज को एक्सोजीनियस इन्फेक्शन है तो वो फैलता है जब मरीज ऑपरेशन के लिए आता है। हमारे ot का इन्वायरमेंट हम मेंटेन करके उसको डिकंटामिनेटेड करके जो एक्सोजीनियस इन्फेक्शन है उसको फैलने से हम रोक सकते हैं। fumigation के द्वारा हम जो हमारी ot का जो एरिया होता है उसमें केमिकल जैसे कि फॉर्मलिन है उसको इंजेक्ट करके और उसको स्टेराइल बना सकते हैं, जिससे कि जो माइक्रोब्स है जो एयर में प्रेजेंट होता है उसको हम किल या डिस्ट्रॉय करके उसको स्टेराइल कर सकते हैं। तो हम ot को जब भी फ्यूमिगेट करेंगे तो हम अभी यहाँ पे दो चीज़ों से इसको फ्यूमिगेट कर रहे हैं। एक तो है फॉर्मेल्डिहाइड और दूसरा है पोटेशियम परमैंगनेट, जिसको कि हम K M N O S O four बोलते हैं। तो सबसे पहले जानेंगे फॉर्मेल्डिहाइड के बारे में। तो ये मेरे हाथ में आप फॉर्मलिन की बोतल देख सकते हैं। ot को फ्यूमिगेट करने के लिए हम फॉर्मलिन का यूज करेंगे। तो ये पाँच सौ एम एल की फॉर्मलिन की बोतल आती है जो कि सैंतीस से चालीस परसेंट होती है और ये पाँच सौ एम एल की रहेगी। ये आप देख सकते हो पाँच सौ एम एल फॉर्मलिन। ये जो फॉर्मलिन होती है ये कलरलेस रहती है और रूम टेम्परेचर पे ये लिक्विड फॉर्म में रहेगी और ये इरिटेटिंग ऑर्डर वाली होती है। अगर इसको हम इसको हाथ में लेंगे या इसके संपर्क में आएंगे तो हमें ईचिंग सी होगी और आंखों में जलन सी होने लगती है। हम इसके बाद में हम जानेंगे कि फॉर्मलिन के द्वारा हम किस प्रकार से ot को फ्यूमिगेट करेंगे। तो इस फॉर्मलिन से ot को फ्यूमिगेट करने के लिए हमें इलेक्ट्रिक बॉयल्स लेना पड़ेगा, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो। ये इस प्रकार का रहेगा, इसमें एक फैन लगा रहता है और इस इसको हम लाइट में लगा के चलाते हैं। तो इसमें ot को फ्यूमिगेट करने के लिए हमें अगर ot का जो एरिया है वो एक हज़ार क्यूबिक फीट में है तो उसके लिए हम पाँच सौ एम एल फॉर्मलिन को एक हज़ार एम एल वाटर में डिजोल्व करके इलेक्ट्रिक जो बॉयल्स है उसके अंदर डाल देंगे और इसको हम पैंतालीस मिनट के लिए चलाएंगे। और जो भी अपनी जो मशीनें हैं उनको कपड़े से कवर कर देंगे और जो ot की जो लाइट्स है, खिड़कियां हैं, उनको अच्छे से पैक कर देंगे, बंद कर देंगे ताकि जो फॉर्मलिन है वो बाहर ना जाए। और इसको हम चौबीस आवर्स के लिए क्लोज रखेंगे। ये हमारी जो ot है इसका एरिया है बीस लंबाई, पंद्रह चौड़ाई, दस ऊंचाई, ऐसे करके तीन हज़ार क्यूबिक फीट है। तो उसको फ्यूमिगेट करने के लिए हम पंद्रह सौ एम एल फॉर्मलिन यूज करेंगे, जिसमें हमारी तीन बोतल लग जाएगी। और इसको यूज करने के लिए हमें जो इलेक्ट्रिक बॉयल्स मशीन होती है, fumigation मशीन, उसमें डालना रहेगा और एक बोतल में पाँच सौ एम एल में साथ में एक हज़ार लीटर वाटर को यूज करेंगे। अब हम जानेंगे पोटेशियम परमैंगनेट के द्वारा कैसे ot को फ्यूमिगेट किया जाता है। तो इसके लिए हम साढ़े चार सौ ग्राम पोटेशियम परमैंगनेट लेंगे। यदि हमारी ot का जो एरिया है वो एक हज़ार क्यूबिक फीट है और उसमें पाँच सौ एम एल फॉर्मेल्डिहाइड लेंगे और उसके लिए हम पाँच से आठ कटोरियाँ बाउल्स लेंगे, जिनको अलग अलग जगह पे ot के अंदर रख के फर्श पर और बराबर मात्रा में फॉर्मेलिन डाल लेंगे और बाद में उसमें पोटेशियम परमैंगनेट डालेंगे और इसको अड़तालीस आवर्स के लिए ot को बंद करके छोड़ देंगे। और इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए अमोनिया ढाई सौ एम एल तीन आवर्स के लिए यूज करके इसको न्यूट्रलाइज कर सकते हैं। इसका फ़ायदा ये रहता है कि जो फ्यूमिगेंट है वो टॉक्सिक रहता है सभी लाइफ फॉर्म के लिए, तो जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं वो आ, उसकी जितनी भी स्टेज है वो सब डिस्ट्रॉय हो जाएगी या वो किल हो जाएंगे और जो हमारा एरिया है वो पूरी तरीके से फ्यूमिगेट हो जाएगा। और हमें जब अड़तालीस आवर्स के बाद में ot को खोलेंगे तो इसको नापने के लिए फॉर्मेल्डिमीटर होता है, जो स्क्रीन पे आप देख सकते हो। इसकी सहायता से यदि हम इस इसकी जो अंदर का जो इन्वायरमेंट है उसमें फॉर्मेलिन की उपस्थिति देखेंगे तो यदि वो टू पी पी एम से कम है तो हम ot को ऑपरेशन के लिए यूज कर सकते हैं।